नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है मेरी चैनल में आज मैं आपको पॉकेट बनाना सिखाऊंगी और अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे सामने वैल बटन को आप प्रेस कर दे ताकि मेरे नए आने वाली वीडियो की नोटिफि लेंगे 13.5 पे हम निशान लगाएंगी साड़े 13 इंची हम हमेशा लेते हैं आपका साइस जाय जो भी हो आपको लेंद इतनी ही लेनी होती है ठीक उसके बाद अब यहां से हम उपर से चोड़ाई लेंगे ये लेंगे हम 5.5 ठीक 5 एंड हाफ लेंगे साड़े 5 इंच उपर से हम थोड़ा कम लेते हैं और नीचे से थोड़ा ज्यादा ठीक अब नीचे की साइड से जहां पर हमने निशान लगाया वहां से हम नीचे से लेंगे 6 इंच 6 एंड हाफ पर हम ये निशान लगाएंगी नीचे से वन इंच एक्स्टो होता है उपर से थोड़ा कम और नीच सब्सक्राइब चीद स्टिर सब्सक्राइब उस तरह इस बिंभाई नीचे के साइड आज h trends जिसमें ऐसे बिंभाई और इस बाद कट करेंगे सिंपल फ। पॉकेट बनाना है और यह नहीं पॉक्यास शीत एपस्तल में जबनांना आप कब्राइस पॉक्त कट करने दागर Ό या तो यह हमारी पॉकेट के कटिंग हो गई है यह आप देखिए इस तरह से ठीक और यह दूसे अरिम वादाना〜 और हमने खुली साइड से इसकी कटिंग की है वो दूसरी साइड हमारी बंसाइड है ठीक तो ये हमारी कटिंग हो गई है यहां से हम इस तरह से खोलेंगे ठीक ये हमारी पॉकेट की कटिंग हो गई है अब इसे हम किस तरह से लगाएंगे ये मैं आपको बताती हूँ तो ये देखिए, ये हमारा प्लाजो है ठीक, ये हमारी फ्रंट साइड है प्लाजो की बैल्ट हम हमेशा फ्रंट साइड की तरफ ही लगाते हैं ये आप ध्यान रखिए और ये हमारा फ्रंट साइड है इसमें मैं कैसे समझाओंगे वो आप ध्यान से देखिएगा इसकी जो प्लाजो है उसकी जो वीडियो है उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी अलग से आपको पौकिट करटना बताया है और सेम वीडियो में बताती तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाती वीडियो इसलिए लग लग मैंने वीडियो बनाई है तो अब यह देखिए यहां पर यह जो हमारा प्लाजो है यह मैंने बीच में आसन की साइट से मैंने सिल करके तनी हमें तियार हम अब इसमें भाड़ की साइड नहीं होगा है तो यहां पर हमने जितनी आपकी एलास्टिक के अकॉर्डिंग आपको पेल्ट के प्रहलों तो हमें क्या करना होता है यहां कि फोल्ड होगा half inch हमारा ये अंदर fold होगा तो जितनी भी आपकी elastic है उतनी आपको ये जगे लेनी होती है और half inch आपको extra लेना होता है जो हम अंदर की side ये fold करते हैं ये वाला ठीक इस तरह से आपको belt लेनी होती है क्योंकि elastic के चोड़ाई अलग लग होती है तो आप अपनी elastic के according ही ये ले belt ठीक तब देखिए यहाँ पर हम किस तरह से और कहाँ पर लगाएंगे pocket ये आप समझेए तो हम सबसे पहले तो निशान लगा लेंगे ठीक जितना मैंने ये belt का लगाए दूसी तरफ भी हम पूरा ये इसी तरह से निशान लगा लेंगे तो ये दूसी साइड भी मैंने इस तरह से पूरे में ही belt का निशान लगा दिया है पहले के वले एक साइड लगा हुआ था ठीक और इसी तरह से आपको यहाँ पर फोल्ड करके देखना है हाप इंचाप ऐसे फोल्ड करोगे और ये जो हमने निशान लगा है इसे हम अंदर तक फोल्ड कर देंगे हमारी रेडी लेंथ होती है प्लाजो की ठीक पैंट प्लाजो है ये और इसे इस तरह से हम जैसे ही फोल्ड करके देखेंगे तो ये हमारी इस तरह से belt रेडी होगी करने के बात नमीन यहां पर हाफ इंच देखेंगेझे थी ऑफ इंच यह पर हम निशान लगा सब्सक्रास देखेंगेगे यहार पर हम अपनी जो हमारी पाकेट है वह यहां जा देख करेंगे तो यह unfair लाया लिए है सीधी साइड मैं इसी तरह से निशान लगा लूगी आपको इसी तरह से निशान लगाना है और फिर आपको इसमें पॉकिट अटेच करनी है और यह क्योंकि फुल इलास्टिक वाला है इसका तरीका यह है और जिसमें केवल हाफ इलास्टिक होते और फ्रेंट में बेल्ट होत क्योंकि दोनों साइड हमें पॉकेट लगानी है तो दोनों साइड मैंने ऐसे निशान लगा लिया अब इसे हम सीधा कर लेंगे यह हमारी फ्रंट साइड है और फ्रंट साइड से ही हम यहां पर पॉकेट लगाते हैं तो यह मैंने निशान लगा लिया हाफ इंच तब ठीक औ इसमें भी हम 1.5 इंच पर ये निशान लगा देंगे ठीक, अब हमने पॉकेट को इस तरह से खोर लिया है अब यहां से हम, क्योंकि हाट डालने के लिए आपको कितना चीह होता है 6.5 इंच पर आपको ये निशान लगाना होता है ठीक, ऐसे हमने ये निशान लगा लिया पॉकेट का हमारी और इसी तरह से इसी के उपर-उपर हमें सिलाई करनी है तो हम इसके उपर, इस निशान के उपर ही अपना ये निशान रख करके और तब इसमें सिलाई करेंगे ठीक यहां पर हम सीधा सीधा इस निशान के उपर उपर सिलाई कर देंगे तो इसे हम सीधा इस तरह से रखेंगे और अब सीधा इसमें सिलाई लगा देंगे और अब यहां पर रोकेंगे और दुबारा नीचे तक इस तरह से सिलाई लगा देंगे तो ये हमने सिलाई इस तरह से लगा दी है अब आपको क्या करना है ये जो हमारे कोने हैं यहाँ पर ठीक है यहाँ पर हमें हलका सा कट लगाना है ठीक यहाँ पर बिल्कुल और आपको ध्यान लगाना है सिलाई को आपको कट नहीं करना है केवल आपको सिलाई से पीछे पीछे ही आपको ये हलका सा कट लगाना है ताकि आप इसे जब फोल्ड करो तो बहुत ही उसमें फिनिशिंग आ जाए अगर आप कट नहीं लगाऊगे तो फिनिशिंग नहीं आएगी ये फोल्ड ही नहीं होगा ठीक तो ये हमें fold अच्छे से हो finishing आए हमारे कपड़े में इसलिए हम यहाँ पर ये cut लगाते हैं तो अभी से हम इस तरह से ऐसे खोल देंगे और इसे हम पीछे की side कर देंगे ये आप देखिए आपको यहाँ से ऐसे करना है ये आप थोड़ा ध्यान से समझेगा ये हमने इस तरह से पीछे की side कर दिया है और इसे आप ऐसे करोगे हलका सा press करके इस तरह से ये shape कुछ इस तरह से आनी चाहिए जैसे हमने निशान लगाया था बिल्कुल ऐसे ही आनी चाहिए यह देखे ऐसे ठीक इसे आप हलका सा प्रेस करिएगा यहां से कपड़े को और इस पे आपको सिलाई लगानी है सिलाई हम जब इसके उपर लगा देंगे बहुत ही फिनिशिंग आ जाएगी इसमें यह इस तरह ऐसे करके हलका सा आप चाहे नाकून से आप प्रेस कर देंगे और फिर चाहे आप इसके उपर सिलाई लगा दें तो अब इसके उपर भी हमें सिलाई कर देनी है यहां से हम सिलाई लगाएंगे इसमें और अब सीधा नीचे तक हम सिलाई लगा देंगे इसमें और अब तुबारा से हम इस तरह से इसे घुमाएंगे और सिलाई लगा देंगे तो यह हमारी सिलाई हो गई है यह देखे आप यह हमारी सिला इस तरह से हो गई है अब जो आगे का स्टेप है आप इसे बहुत ही ध्यान से देखेगा यह द्यान से देख करके समझेगा कि किस तरह से ये pocket बनेगी ठीक क्योंकि अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो आपको थोड़ा से समझने की जुरत पड़ेगी तो अब यहां से देखें कपड़ा आपको कैसे लेना है ये इस तरह से हमारी pocket ऐसे दिखेगी तो यह इस तरह से ठीक अब आपको क्या करना है ये जो हमारा ये बाहर का हिस्सा है इसे हम ऐसे पकड़ेंगे ठीक और इस तरह से इसे फोल्ड कर देंगे ठीक और नीचे की साइड से हम इसमें सिलाई लगाएंगे ध्यान से देखे मैंने किस तरह से कपड़े को रखा है किस तरह से pocket को रखा है और किस तरह से मैं पर सिलाई लगा रही हूं ठीक ये सामने की साइड है और मैंने नीचे की साइड से इसमें अब सिलाई लगानी है यहां से नीचे की साइट से हम सिलाई लगाएंगी एक सिलाई यह लगाएंगी इसके बाद एक और सिलाई लगाएंगी हम इसे सीधा करने के बाद पॉकिट को क्योंकि हम पॉकिट में पक्की करने के लिए सिलाई लगाते हैं ताकि हमारे सिलाई है फो निकल ना जाए कोई भी समान रखने की वज़े से तो यहां से हमने सिलाई लगा ली है यहां तक लगानी है बस जहां तक सिलाई लगाई हुई थी इसके नीचे नीचे हमें यह सिलाई लगानी है अब देखिए आपको क्या करना इसे आप सीधा कर देंगे इसे सीधा करने के बाद हमें क्या करना है अब इसमें हमें पक्की सिलाई लगानी है ये कुछ इस तरह से दिखेगा ये आप ध्यान से देखिए हमारी जो पॉकेट है वो फिलाल इस तरह से दिखेगी ये front side से ऐसे है और back side से कुछ इस तरह से दिखेगी ये कुछ इस तरह से अब ये जो नीचे की side है जो हमने अभी अभी सिलाई लगाई है इसके उपर हमें अभी एक पक्की सिलाई लगानी है पक्की सिलाई इसलिए ये बहुत ज़रूरी है आप हमेशा ध्यान लखे कभी भी आप ऐसे एक सिलाई लगा के ना छोड़े दूसरी सिलाई आपको लगानी बहुत ज़रूरी है क्योंकि जातर क्या होता है हम फोन यूज करते हैं और फोन वगरा डालो कोई भी आप समान डाल सकते हो तो इस से क्या होता है कि हमारी सिलाई नहीं निकलती है और आपका समान खोने से बज़ जाता था है मालो आपने केवल एकी सिलाई लगाई है और वो कच्छी होती है अगर वो निकल गई सिलाई तो आपका सामान कुल सकता है फोन आप डालो जाते हम फोन ही रखते हैं तो वो क्या होगा वो निकल जाएगा तो इसलिए इसमें पक्की आप सिलाई लगाए इससे आपको कोई भी प्रॉलम नहीं होगी और यह सिलाई बिल्कुल भी नहीं निकलेगी तो यह हमने देखिए दोनों साइड हमने सिलाई लगा दी है ठीक अब यह पॉकेट हमारे कुछ इस तरह से रेडी हो गई है फ्रेंट साइड से कुछ ऐसे ठीक है और बैक साइड से देखिए आप बैक लगा ली है दूसी साइड से बंद था ठीक अब क्या है आपकेवल ऊपर की साइड से हमारी पॉकेट रह गई है अब उपर के साइड से हमें कैसे करना है हाफ इंच हम ऐसे अंदर फोल्ड करेंगे और फिर यह हम जब बैल्ट अपनी लगाएंगे इसमें इलास्टिक डाल क करके तो उपर से भी हमारी इसमें आ जाएगी तो उपर से भी बंद हो जाएगा ठीक तो यह हमारी बिल्कुल रेडी हो जाएगी पॉकेट बन करके और यह इस तरह से बहुत ही आसान है पॉकेट बनाना आप बहुत ही आराम से किसी भी प्लाजो में यह पैंट प्लाजो मे आप डालो तो आराम से आजाएगा आपको प्रॉलम नहीं होगी ठीक अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मुझे कमेंट करके जरूर बताए लाइक जरूर कीजिए वीडियो को देखने के लिए थामेगा